Hello everyone, welcome back to Tina classes. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपने अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हाल ही में सुर्खियों में रहे थे और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम आपके साथ टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा और वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आने पर वीडियो को जरूर से लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, हाल ही में लद्दाख सरकार अगले साल दिल्ली में होने वाली गणतंत्र दिवस परेड में झांकी के लिए किस थीम को सर्वसम्मति से मंजूरी दी है? तो बताइए इस बार की क्या थीम रहेगी जो कि लद्दाख सरकार ने अगले साल दिल्ली में होने वाले गणतंत्र दिवस परेड के लिए मंजूरी दे दी गई है। ऑप्शंस आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, incredible Ladakh, enterprising Ladakh, emerging Ladakh या फिर नन ऑफ दीज। तो बताएं आप इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आप गेस कर सकते हैं, अगर आपको आंसर आता है फिर आप हमारे साथ मैच करिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका correct answer option B, enterprising Ladakh. इस बार की थीम रखी गई है गणतंत्र दिवस परेड की झांकी में लद्दाख की इस बार की क्या थीम रखी गई है, इंटरप्राइजिंग लद्दाख, जिसको लद्दाख सरकार ने सर्वसम्मति से मंजूरी दे दी है। आगे बढ़ते देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में विश्व मानक दिवस किस दिन मनाया गया है? ऑप्शंस आपको स्क्रीन पे दिए गए हैं, दो अक्टूबर, सात अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर या फिर चौदह अक्टूबर। तो जल्दी से आप बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, चौदह अक्टूबर को विश्व मानक दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, हाल ही में किस राज्य के करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग और कल्ला कुरिची लकड़ी की नक्काशी को जीआई टैग दिया गया है? ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए और हमें बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, तमिलनाडु। तमिलनाडु के कर्रू करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग और कल्ला कुरिची लकड़ी की नक्काशी को जीआई टैग मिला है। और अगर आपको जीआई टैग पढ़ना है तो हमारे इसी चैनल पे हमने दो जीआई टैग की वीडियो अपलोड कर दी है, जिसमें हमने आपसे ये प्रॉमिस किया था कि हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा जीआई टैग सभी स्टेट के इंडिया के कवर कर देंगे, तो वो वीडियो आपको मिल जाएगा, या फिर आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके करंट अफेयर के लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में किस राज्य के पश्चिम कामेंग जिले के दिरांग में याक पर राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र एनआरसीआई ने अपने पशुओं का बीमा कराने के लिए राष्ट्रीय बीमा कंपनी लिमिटेड के साथ करार किया है? तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन है उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम। तो जल्दी से आप अपना आंसर गैस कर लीजिए।
आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका correct answer option C Arunachal Pradesh. तो ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के पश्चिम कामेंग जिले के दिरांग में याक पर राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र एनआरसीवाई ने अपने पशुओं का बीमा कराने के लिए एक राष्ट्रीय बीमा कंपनी लिमिटेड के साथ करार किया है। ठीक है, तो ये था इसका करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, हाल ही में भारतीय सेना और चीन की सेनाओं के बीच हॉटलाइन की स्थापना की गई है। तो बताइए कहाँ की गई है? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, लद्दाख या फिर इनमें से कोई नहीं। आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी सिक्किम। ठीक है, तो भारतीय सेना और चीन की सेनाओं के बीच एक हॉटलाइन की स्थापना की गई है जो कि सिक्किम में की गई है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में लखनऊ में Uttar Pradesh state institute of forensic sciences का शिलान्यास किसने किया है? ऑप्शन हैं आदित्यनाथ योगी, राजनाथ सिंह, नरेंद्र मोदी, अमित शाह। तो आप बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा क्योंकि ये न्यूज में था। इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी अमित शाह। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में किस देश ने विकासशील देशों में जैव विविधता की रक्षा के लिए 233 मिलियन डॉलर का कुनमिंग जैव विविधता कोष स्थापित करने की घोषणा की है? ऑप्शन हैं चीन, रूस, फ्रांस, जापान। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। आई होप अब तक आपने कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए चीन। तो हाल ही में चीन ने विकासशील देशों में जैव विविधता की रक्षा के लिए 233 मिलियन डॉलर का कुनमिंग जैव विविधता कोष स्थापित करने की घोषणा की है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में दिव्यांगों के लिए देश में अपनी तरह का पहला स्टेडियम बनाया गया है? ऑप्शन है गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद। तो जल्दी से आप अपना करेक्ट आंसर गेस कर लीजिए। आई होप अब तक आपने कर लिया होगा। तो देखिए इसका correct answer option C Lucknow. तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में दिव्यांगों के लिए देश में अपनी तरह का पहला स्टेडियम बनाया गया। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में गृह मंत्रालय का IPS association sword of honour award पाने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। तो कौन है वो जिन्हें IPS association sword of honour award पाने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई हैं? ऑप्शन है अर्चना रामासुंदरम, सोनिया नारंग, कंचन चौधरी या फिर रंजीता शर्मा। तो आप बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। ये बहुत ही प्राउड की बात है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी रंजीता शर्मा है, जिन्होंने जो कि पहली महिला अधिकारी बन गई हैं जिन्हें IPS association sword of honour awards मिला है गृह मंत्रालय के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, हाल ही में किस देश सैन्य तानाशाह जनरल मिन आंग लाइंग ने देश में आपातकाल की सीमा सन 2023 तक बढ़ाकर खुद को प्रधानमंत्री घोषित कर दिया है? तो बताइए ये किस देश के हैं? इसका करेक्ट आंसर आप गेस कर लीजिए। ऑप्शन है सीरिया, अफगानिस्तान, म्यांमार या फिर पाकिस्तान। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। आई होप अब तक आपने कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी म्यांमार। म्यांमार होगा इसका करेक्ट आंसर। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखा है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो में दी गई इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज़ पसंद आने पर वीडियो को ज़रूर से लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और, और ऐसी ही और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए tina classes को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं जल्दी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहे। All the very best.